Hey everyone, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi Rasoibysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूं बहुत ही मज़ेदार वेज दलिया की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे वेज दलिया बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक लाल शिमला मिर्च है, इसे थोड़ा छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिए हैं। एक प्याज बारीक कटी हुई, एक बीट रूट है, इसे भी काट लिए हैं। आधा कप फ्रेश मटर है, आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक हरी शिमला मिर्च है और एक आलू है। एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे भी बारीक बारीक काट लिए हैं। चार हरी मिर्च है, इसे भी बारीक बारीक काट लिए हैं। एक गाजर है। तो सारे चीज़ को काट करके रख लिए हैं। और यहाँ पर एक कप एक गेहूं की दलिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं गेहूं के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, यही दलिया है। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, इसमें बिना घी तेल के थोड़ा सा इसको भून लेंगे। लो फ्लेम पे थोड़ा सा भुनेंगे, हाई फ्लेम पर ना भूनें, नहीं तो ये जल जाएगा और भुनेगा नहीं। तो थोड़ा इसको लो फ्लेम पे ही भुनें। और फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार दलिया बनती है, तो आप इससे एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट आपको लगेगी। आप इसी तरीके से हमेशा बनाना पसंद करेंगे क्योंकि बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मैं तो हमेशा यही बनाती रहती हूँ। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि दलिया भी अच्छी तरह से थोड़ा भून चुकी है। दो से तीन मिनट में आराम से भून जाती है मीडियम फ्लेम पे। और दलिया को धो करके साफ़ कर लेंगे थोड़ा सा, जो भी डस्ट वगैरह होंगे वो निकल जाएंगे। तो यहाँ पर दलिया को धो करके साफ़ कर लिए हैं। अब इसे रखते हैं साइड। यहाँ लेंगे कुकर। तो फ्रेंड्स, आज कुकर में ही दलिया बनाएंगे। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे एक चम्मच घी है और दो छोटे-छोटे दालचीनी के टुकड़ा है, इसे भी डाल देंगे। इसी के साथ थोड़ा सा दालचीनी के टुकड़े को भुनने देंगे। आधा चम्मच जीरा, जीरा को थोड़ा सा चटकने देते हैं। उसके बाद जो काट कर प्याज रखे थे, प्याज यहाँ पर डाल करके मीडियम फ्लेम पे इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। और गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम है, हाई ना रखें। और थोड़ी देर तक इसको चलाते हुए भून लेंगे। अब यहाँ पे अदरक, हरी मिर्च, थोड़ा देर तक प्याज के साथ अदरक और हरी मिर्च को भी डालकर भून देंगे। पहले अगर आप घी में डालते तो थोड़ा सा ये इसका तीखापन मिर्च का ख़त्म हो जाता है, इसलिए इस स्टेज पर डाली हूँ, प्याज के साथ डाली हूँ ताकि मिर्च का भी तीखापन बना रहे, क्योंकि मुझे बहुत तीखा थोड़ा पसंद है। और यहाँ पर दो टमाटर लिए हुए हैं, इसको पीस लिए हैं। आप चाहें तो काट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा पीस कर ही डालती हूँ दलिया में। तो टमाटर को भी थोड़ा देर तक भुनेंगे।
उससे पहले कुछ मसाले डाल लेंगे। तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। तो हरी मिर्च भी डाली हूँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उतना ही हिसाब से डालें। तीखा आपको पसंद ना हो तो लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं। डेढ़ चम्मच नमक डाली हूँ, या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल सकते हैं। यहाँ पर मसाले को अच्छी तरह से घी सेपरेट होने तक भुनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए और मसाले अच्छी तरह से भुन जाएं। तो थोड़ा सा कुकर का ढक्कन ऊपर से ही रखे हैं, लगाए नहीं है ढक्कन। थोड़ा सा तीन से चार मिनट तक मसालों को भुनेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं कि घी सरफेस पर आ चुका है और अच्छी तरह से मसाले से भी खुशबू आ रही है। तो मसाला यहाँ पर भुन चुका है। अब इसमें जो धो करके दलिया रखे थे इसे भी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दलिया को भिगाना नहीं है, जैसा कि आप देखे हैं कि ड्राई रोस्ट की हूँ और थोड़ा सा इसको धुल दी हूँ, बस उतना ही। और मसालों में दलिया को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब यहाँ पे सारी सब्जियाँ एक ही बार डाल देंगे, सब्जियों को जो भी सब्जियाँ काट कर रखे थे। और फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो यहाँ पर तीन कप पानी डाले हुए हैं। एक कप दलिया के लिए तीन कप पानी इनफ है। मुझे थोड़ा सा तीखी दलिया अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पानी पानी नहीं। बाकी आपको ज़्यादा पतली अच्छी लगती है तो आधा कप पानी और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं पानी डाल दिए हैं, थोड़ा सा ढक्कन लगा देंगे और तेज़ आंच पर एक सीटी लेंगे। एक सीटी में अच्छी तरह से दलिया पक जाएगी। और यहाँ पर सीटी खुल चुकी है। अब कुकर का ढक्कन हटाते हैं और इसका कलर फ्रेंड्स देखिए बहुत ही अच्छी तरह से दलिया पक चुकी है, बहुत ही स्वादिष्ट दलिया बनकर तैयार है। और बीट रूट की वजह से इसका कलर कितना प्यारा आया हुआ है और आलू भी पक गया है। तो एक सीटी में आराम से ये पक जाएगा। और फ्रेंड्स इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। बच्चों के लिए भी आप इसको दे सकते हैं बना करके। और नींबू का रस इसी स्टेज पर डाल देंगे, धनिया पत्ती थोड़ा सा डाल करके सारे चीज़ को मिला देंगे। एक चम्मच घी है, घी ऑप्शनल है, बाद में डालना चाहें तो डालें, नहीं तो इसे स्किप कर दें। लेकिन इस टाइम पर डालने से दलिया के टेस्ट में चार चांद लग जाता है। तो आप कोशिश करें, अगर पसंद होगी तो डाल दें। अब यहाँ पर चलते हैं इसको सर्व करने। दलिया तो तैयार है और इसका कलर तो आप देख ही रहे हैं कि कितना प्यारा आया हुआ है।
और इसमें से जो भी सब्जियां आप खाना नहीं पसंद करते हैं उसे स्किप कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, वेज दलिया बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनी हुई है दलिया। और कमेंट करके भी बताइएगा कि आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।